हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। आज हम सबसे बड़ा कंफ्यूजन दूर कर देने वाले हैं कि day trading और swing trading में क्या बेटर है, हमें किसको फॉलो करना चाहिए। मैं day trading में इंट्राडे स्टॉक्स को भी जोड़ ले रहा हूं, ऑप्शन trading को भी जोड़ ले रहा हूं, ऑप्शन सेलिंग को भी जोड़ ले रहा हूं और ऑप्शन बाइंग को भी। ठीक इसी प्रकार से साइमल्टेनियसली जब मैं swing trading की बात करता हूं तो swing trading में मैं यहाँ पर इक्विटी की swing trading भी जोड़ दे रहा हूँ और साथ साथ में अगर आप यहाँ पे स्टॉक्स के ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो मैं ऑप्शन को भी स्विंग के लिए मान ले रहा हूं कि आप ऑप्शन बाय करके जा रहे हो तो वो भी एक स्विंग है। जो कोई सी भी पोजीशन साढ़े तीन बजे के बाद मेरे लिए ओपन खड़ी है उसको मैं काय में कंसिडर कर जा रहा हूं, स्विंग में। तो अब यहां से सवाल आ जाएगा कि दोनों में से बेटर क्या है, मुझे day trading करना चाहिए या मेरे को swing trading करना चाहिए। तो मैं आपको वन बाय वन सारा एनालिसिस दे देता हूं कि आपके लिए क्या बेटर रहेगा, आपको खुद आइडेंटिफाई करना होगा। जैसे आप मेरे से पूछोगे पर्सनली तो मैंने क्या कर रखा है, अकाउंट बांट रखे हैं कि मैं day trading किसी स्पेसिफिक अकाउंट पे करूंगा, swing trading किसी स्पेसिफिक अकाउंट पे, ताकि मेरे को पता चले लॉन्गर रन में कि मैं बेटर कहां पे कर रहा हूं, जिसकी हेल्प से मैं क्या करूंगा कि लंबे समय पे उस पर ज्यादा ध्यान दूंगा। तो आप लोगों को भी आइडेंटिफाई करना है कि आप क्या ज्यादा बेटर करते हैं, और वो आइडेंटिफाई करने का सबसे बेटर तरीका सबसे पहले ये जान लेना कि दोनों के बीच में मेन अंतर क्या है। तो चलिए अपन समझना शुरू करते हैं। देखिए, जब मैं बात करता हूं day trading की, तो day trading का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या जाता है कि अगर मैं सवेरे नौ बज के पंद्रह मिनट के बाद ट्रेड डालता हूं तो तीन तीस के पहले पहले मेरा ट्रेड एग्जिट हो जाएगा। अगर मेरा ट्रेड नौ बज के पंद्रह मिनट पांच सेकंड को भी ओपन होता है तो नौ बज के उनतीस मिनट और फिफ्टी नाइन सेकंड के पहले पहले वो अगर कट जाएगा तो मेरे लिए वो क्या है, इंट्राडे। अब बहुत से लोग उन क्या करते हैं, वन डे फॉरवर्ड ट्रेड करते हैं, मतलब जैसे उनको दिखाई दे रहा है कि कल कुछ हो सकता है तो उन्होंने आज बाय किया कल काट दिया। तो अगर आप वैसे मेथड्स पे ट्रेड करते हो तो आप कहाँ पे हो, आप अभी स्विंग पर हो। मैं यही मान के चल रहा हूं। अब सवाल आ जाता है दोनों में से क्या बेटर है। देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए सबसे पहला पॉइंट लेकर आ रहा हूं डिफरेंस का, तो वो चीज का आप ध्यान रखना, ध्यान से सुनिएगा। अगर आप लोग इंट्राडे में डायरेक्शंस को सही तरीके से आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो आपको स्विंग जाने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप अपना सबसे बड़ा रिस्क बचा लेते हो, जिसे हम कहते हैं ओवरनाइट रिस्क। कहने का मतलब है आपको पता चलेगा। देखिए डायरेक्शंस आइडेंटिफाई करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, यहाँ पे लगती है बहुत सारी स्किल। एग्जाम्पल के तौर पे अभी मैं आपको निफ्टी के चार्ट पे लेके चलूंगा, आज ही का जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूं, आपको दिखाई देगा यहाँ पे मार्केट ने ऊपर का भी एक शानदार मूव किया है और नीचे का भी एक शानदार मूव किया है। अभी इंट्राडे trading सिर्फ ऑप्शन बाइंग नहीं होती है, सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है। आप यहाँ पे स्ट्रेंगल से शॉर्ट करके, स्ट्रेडल से शॉर्ट करके और इंट्राडे में इक्विटी को ट्रेड करके भी प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज ओपन होती है, तो ये चीज का भी ध्यान रखना है। अब डायरेक्शन की हमें बात करनी है, हम चार्ट पे चल के देखेंगे। अभी आ जाते हैं swing trading के पार्ट पे। swing trading तो वही व्यक्ति कर सकता है जो कि डायरेक्शन को थोड़ा बहुत समझता हो। जैसे कि आप सोचोगे इंट्राडे के लिए डायरेक्शन जरूरी है, तो मैं बोलूंगा बहुत ज्यादा मस्ट नहीं है। क्यों? अगर आप ऑप्शंस में स्ट्रेडल्स और स्ट्रेंगल्स वाली कैटेगरी में हो, आप एल्गो के थ्रू ट्रेड करते हो, आपको मार्केट का प्रॉपर नॉलेज है, आप हाई कैटेगरी वाले ट्रेडर हो, तो फिर आपके लिए ये बेटर हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप ओवरनाइट रिस्क खत्म कर देते हो। पर जैसे ही अपन swing trading पे आते हैं तो यहाँ पे हमको डायरेक्शन का पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि कल मार्केट ऊपर जाएगी कि नीचे, इसके हिसाब से ही तो मैं पोजीशन बनाऊंगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि मैं पोजीशन न्यूट्रल बनाऊं और मार्केट फिर कहीं जाए तो मैं एडजस्टमेंट करके पैसे कमाऊं, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शंस के साथ पॉसिबल है।
अगर मैं बात करता हूं इक्विटी की, आप तो स्विंग ट्रेडर हो, और अगर आप स्विंग ट्रेडर हो तो आपको ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि मार्केट कहां से मुझे दिखाई देता है कि बस अब चलेगा, तो जहां से चलेगा वहीं पे जाके तो मैं स्विंग करूंगा। तो इसलिए यहाँ पे डायरेक्शन क्या हो जाती है, मस्ट हो जाती है। यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है, यहाँ पे डायरेक्शन पता होगी तो आप इंट्राडे बहुत बढ़िया कर सकते हो, और नहीं पता है तो भी इंट्राडे कर सकते हो with the help of option selling. अभी मैं आपको इंट्राडे में डायरेक्शन समझाता हूं और फिर पोजिशनल में डायरेक्शन समझाता हूं कि दोनों के बीच का बेसिक अंतर क्या है। तो सीधे चलेंगे अपन चार्ट पे। अब जो है मैं यहाँ पे चार्ट पर आ चुका हूँ। चार्ट पे आने के बाद आपको एक चीज दिखाई देगी कि यहाँ पे मार्केट किस हिसाब से रन कर रहा है। आज के दिन में आपको मार्केट में दोनों तरफ का मूव मिला। ऐसे में अगर कोई निफ्टी के ऊपर नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटेजी को ट्रेड कर रहा है तो उसके लिए पैसा बनाना काफी डिफिकल्ट है। अब इंट्राडे trading में दो चीजें आ जाती है, ये भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। सबसे पहला आ जाता है आपका जिसमें आप क्या करते हो, डायरेक्शन को जानते हो, और दूसरा है कि आप डायरेक्शन को नहीं जानते हो। तो एक में आप डायरेक्शन को पकड़ के ट्रेड कर रहे हो। अभी डायरेक्शन को पकड़ के ट्रेड करने के बाद आपके पास तीन चीजें निकलती है। Either you are an option buyer, आप सेलर हो और आप क्या करते हो, फ्यूचर्स के साथ अपनी पोजीशंस बनाते हो। जैसे कि आपको इंट्राडे में ये वाला मूव दिखाई देता है। अभी कई लोग क्या करेंगे, इसको डायरेक्टली फ्यूचर से पकड़ने की कोशिश करेंगे। वो ये झमेला चाहते ही नहीं है कि क्यों जाके मैं कॉल में फंसूं, कि कॉल का डेल्टा मेजर करूंगा, कि कॉल इतनी बढ़ेगी, मैंने ऑप्शन लिया है तो ऑप्शन सस्ता पड़ेगा। वो सारे मेथड्स को अगर हम हटाते तो हम यहाँ पे इंट्राडे में क्या करते हैं, सीधा फ्यूचर्स के साथ ट्रेड कर सकते हैं कि मेरे को एक सॉलिड मूव दिखा, मैंने वो सॉलिड मूव पकड़ा और फ्यूचर्स के साथ डायरेक्टली प्रॉफिट जनरेट किया। दूसरा तरीका यहाँ पे क्या आता है, दूसरा तरीका यहाँ पे क्लियर कट आता है कि मैं जाऊं यहाँ पे डायरेक्शनल। अभी डायरेक्शनल में मैं जाऊंगा ऑप्शन के बाइंग के साथ। बाइंग के साथ मतलब यहाँ पे कॉल बाय और यहाँ पे अगर मैंने पुट बाय किया तो मेरा पैसा बना है। इसके अलावा इस वाली रेंज में अगर किसी ने कुछ भी काम किया है तो वहां पे ऑप्शन बाइंग ने पैसा आज नहीं दिया होगा, या फिर उन्होंने छोटा मोटा स्केल पे किया होगा तो अलग बात है। तो मैं आपको सारे कंपेरिजन बता रहा हूं। यहाँ फ्यूचर पैसा कमा रहा है और ऑप्शन बायर पैसा कमा रहा है, यहाँ पे भी फ्यूचर पैसा कमा रहा है और ऑप्शन बायर पैसा कमा रहा है। यहाँ पे इस रेंज में नॉन डायरेक्शनल पैसा कमा रहा है, सुनना ध्यान से, इस रेंज में नॉन डायरेक्शनल पैसा कमा रहा है, ये फॉल में ऑप्शन बायर पैसा कमा रहा है, ये राइज में ऑप्शन बायर पैसा कमा रहा है। बस अंतर इतना है, यहाँ पे कॉल बायर और यहाँ पे पुट बायर। तो आपका डायरेक्शन क्या इंपॉर्टेंट आ गया यहाँ पर कि मेरे को ये पता हो कि मुझे कब कॉल लेना है, कब पुट लेना है और कब मेरे को कुछ नहीं करना है। अगर आप ये समझते हो तो आप इन दो कैटेगरी पे अच्छे तरीके से काम कर सकते हो, जहां पे आप बाइंग पुट की भी करोगे, कॉल की भी करोगे और ज्यादा अच्छा लग गया तो आप सीधा फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हैं। अभी आगे का सिनेरियो आता है कि नॉन डायरेक्शनल क्या होता है। नॉन डायरेक्शनल में हम कॉम्बिनेशंस ऑफ कॉल और पुट्स को शॉर्ट करते हैं, जिसमें हम सिंगल स्ट्राइक ले सकते हैं, अलग-अलग डिफरेंट स्ट्राइक ले सकते हैं, सिंगल लेग जा सकते हैं, डबल लेग जा सकते हैं, मल्टी लेग स्ट्रेटेजीज बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे सिनेरियोज आ जाते हैं। तो आपको ये समझ के चलना पड़ेगा कि मैं कौन सी साइड किस वक्त क्या प्ले करूंगा, वो भी बहुत ज्यादा मैटर करता है। अभी हम जो है थोड़ा आगे की तरफ बढ़ेंगे और सीधा समझेंगे कि अब यहाँ से swing trading के लिए क्या चीजें ओपन हो जाती है। सबसे मस्त बात मैंने आपको day trading में क्या बताई, चाहे आज आपका पांच हजार का प्रॉफिट हुआ हो या पांच हजार का लॉस हुआ हो। ये ठीक ठीक तीन बज के उनतीस मिनट पे खत्म हो जाएगा और जितने भी लोगों ने एमआईएस ऑर्डर मारते हैं उनके लिए ये तीन बज के पंद्रह मिनट के पहले खत्म है। तो ये वाली चीज एक प्लस पॉइंट निकल के आती है कि मेरे को रात की टेंशन खत्म हो जाती है। क्या बताया मैंने आपको, day trading का सबसे अच्छा नियम है, अगर आपको रात को पीसफुल माइंड के साथ बैठना है तो आपको day trading करना चाहिए। अब यहाँ पे अपन डायरेक्टली बात कर लेते हैं swing trading की। तो देखिए swing trading के लिए आपको इतना ध्यान रख करके चलना है कि यहाँ पे मेरे को स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस फॉलो करना पड़ेगा अगर मैं फ्यूचर्स में काम कर रहा हूं तो। एक बार इंट्राडे के लिए मैं अपनी पोजीशंस को होल्ड कर सकता हूं, मुझे दिख रहा है ज्यादा माइनस आ रहा है पर मेरे को लगता है कि डे पलट के वापस चलेगा, तो आपने क्या करा, वो गलती कर ली और लॉस को होल्ड कर लिया और वापस से घूम के चल गया तो आप बच गए। पर गलती से भी पोजीशन को ओवरनाइट कैरी करना सीधा सीधा स्विंग में कंसिडर हो जाता है और फिर वहां पे अगर आपके फिक्स्ड स्टॉप लॉसेस नहीं है तो आपको बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है। Day trading में आप मैक्सिमम से मैक्सिमम सबसे खराब भी करेंगे तो बड़ा नुकसान नहीं कर पाएंगे, जो कि आप एक ही बार में पोजीशन कैरी करके ले जा सकते हैं और वहां पे बड़ा नुकसान आप कर लेंगे। तो इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है, शुरुआत अगर आपको करनी है तो हमेशा day trading से या फिर इक्विटी में स्विंग करने से करनी चाहिए। क्या मैंने आपसे कहा, फिर से सुनना, आपको हमेशा शुरुआत या तो day trading से करनी चाहिए, वो भी इक्विटी में इंट्राडे से, या फिर आपको swing trading में जाना चाहिए, वो भी इक्विटी पर। ये चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद में ऑप्शंस को हमें टच करना चाहिए। अब बात करते हैं हम यहाँ पे अगर मैं फ्यूचर्स के साथ काम कर रहा हूं तो मेरे पास स्ट्रिक्ट एसएल होना चाहिए, और अगर मैं यहाँ पे ऑप्शन की कोई स्ट्रेटेजी ट्रेड कर रहा हूं तो आपके पास क्या होना चाहिए, आप खुद पॉज कीजिएगा और खुद सोचिएगा, दो मिनट अपने आप को दीजिए, मैं आपको जवाब देता हूं। ऑप्शन की कोई सी भी स्ट्रेटेजी अगर आपने ट्रेड करी है तो आपके पास हेज होना चाहिए, क्योंकि ओवरनाइट रिस्क बहुत बड़ा होने वाला होता है। ऐसे में अगर मार्केट 300 या 400 पॉइंट इधर उधर खुलती है और आपके पास अगर बड़ी फंड्स होते हैं, बड़ी पोजीशंस बनी होती है तो दिक्कत होती है। और यहीं से एक प्लस पॉइंट निकल के आता है कि अगर आप लोगों के पास काफी बड़ा फंड है तो आप लोग ऐसी स्ट्रेटेजी के बारे में सोचें जिसको आप इंट्राडे में मैनेज कर पाए, ताकि आप उस सही फंड को मैनेज कर लें। अब इसके बाद आ जाता है सवाल कि हम लोग क्या करें जो कि एकदम नए नए मार्केट में उतरे, जिसके पास कैपिटल है टेन के, तो वो क्या करेगा, तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं रह जाता है, या तो वो कमाने के बारे में छोड़ करके सीखने के बारे में सोचे, तो वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा इक्विटी पे कुछ थोड़ा थोड़ा खरीदने के लिए कि वो एक बार ट्राई टेस्ट करे। और अगर उसको प्रॉफिट जनरेट करने के हिसाब से काम करना है तो उसको भी काफी लर्निंग की जरूरत है और उसे day trading में ऑप्शंस पे जाकर के काम करना होगा, ये भी मैं डेफिनेटली जानता हूं, जो कि मैं रिकमेंड करूंगा शुरुआत में नहीं करना चाहिए। आपको अगर day trading में करनी है तो आपको हमेशा ही हमेशा किस पर फोकस करना चाहिए, पहले स्टॉक्स को पकड़ना चाहिए। जब वहां पे आप सही डायरेक्शन आइडेंटिफाई करोगे तो कोशिश करना कि आप जाके ऑप्शन बाइंग ट्राई करो। और एक और चीज मैं आप लोगों को डे का आज मार्केट जिस हिसाब से चला है सारा सिनेरियो बताया कि कहां कहां फ्यूचर बायर और फ्यूचर सेलर पैसा कमाता है और कहां कहां कॉल ऑप्शन बायर और पुट ऑप्शन बायर पैसा कमाता है और कहां पे नॉन डायरेक्शनल strategy रन करती है। ये सारे सिनेरियोज मैंने आप लोगों को समझाए। यहीं से एक पॉइंट और निकल के आता है, ये उन लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है जो लोग साथ साथ जॉब भी करते हैं। तो जितने भी लोगों ने यहाँ पे डे जॉब करते हैं और डे जॉब के साथ में day trading करना चाहते हैं तो वहां पे नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाएगा। ये चीज का भी आपको ध्यान रखना है। कितनी बार ऐसा होगा कि आपने कॉल ऑप्शन ली तो जरूर होगी पर उसको आप सही समय पे काट नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि उस वक्त आप सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग में बैठे होगे जहां पे आप फोन को देख भी नहीं पाओगे।
ऐसे बहुत सारे सिनेरियोज आपको फेस करने पड़ेंगे। अगर आप लोगों ने भी ऐसे सिनेरियोज फेस करे हैं day trading करते हुए, वो भी ठीक ठीक बिल्कुल जॉब के समय पर, तो आपको पता होगा। और इसके अलावा जो है अगर आप swing trading करते हैं तो आप आराम से अपनी जॉब करते हुए भी swing trading कर सकते हैं, क्योंकि आपको डे में सिर्फ एक दो बार पोजीशंस को देखना होता है और अगर वो गलत हो तो सीधे हमें क्या करना होता है, कट करना होता है। ये चीज हमें बिल्कुल ध्यान रखनी है। तो नुकसान दो ही जगह काटना है, यहाँ पे डे में कट जाएगा और यहाँ पे पोजिशनली कटेगा। और अगर ऑप्शंस के साथ कुछ भी करने जा रहे हैं तो क्या करना है, अपने को हेज करना है। ऐसे एक शानदार कंपैरिजन आता है day trading और swing trading के बीच में। अब आप लोगों को स्वयं अंदाजा लगाना है कि आपकी कैपिटल कितनी है और उस कैपिटल के हिसाब से आपको क्या सूट करेगा। आपकी जॉब नाइन टू सिक्स वाली है कि आपकी जॉब शुरू ही साढ़े चार बजे के बाद होती है। तो ये सारे सिनेरियो का अंदाजा लगाने के बाद आप अपने लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी निकाल के बेस्ट तरीका फाइंड आउट कर पाएंगे। आई होप आप लोगों को ये शानदार कंपैरिजन अच्छा लगा होगा। अगर कंपैरिजन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।